नमस्कार में धीरज मिश्रा और आप एटीवी भारत देख रहे हैं, आज आपको एक हम ऐसे सिक्षका से रूबरू कराने जा रहे हैं, जिनको 5 सितंबर को राश्टी सिक्षक्त पुरुषकार मिलने जा रहा है, इनको राश्पती भवन में ये पुरुषकार दिया जाएगा हमारे साथ सरकारी स्कूल में टीडीटी अंग्रेजी की सिक्षका आरती में है, आरती में को ये 5 सितंबर को ये अबार्ड मिलने जा रहा है, आप इनसे रूबरू होंगे इसमें तो सभी का पोट है में बाद है, और इरधाश्पती सम्मान जो है, मुझे ही बताता है, कि जस्ताव में चल रहे हूँ, जो काम मैं कर रही हूं बच्चों के साथ, शिक्षा जज़त में, समाज में काम कर रही हूं शिक्षा को लेकर, वो बलकुल सही रापका है, और इसमें आगे बस चलते रहना है, तो यह जो सम्मान मिला है, यह मेरे काम को एक रिकनिशन दे रहा है, और मुझे और प्रेज़त करता है, कि मुझे और आगे बढ़ना है काम करता है, साथ में, यह मुझे एक जिम्मेदारीब दे रहा है, एक सम्मान दे रहा है, कि जस्ताथ आज लोग ये कहते हैं कि अगर आप अंग्रेजी नहीं आती है तो आप अच्छी जगर काम नहीं कर सकते तो जो देख रहे हैं और आप अंग्रेजी की सिक्षिका हैं तो अंग्रेजी कैसे बहुतर करें मुझे ऴुखा शायै भुखाश हैं अवंग्र हां॔ अट आप मुझे गढिण भुखेश करते हैं अग्रेजी के मुखेश कैसे लोग हैं और आपश्य करेंग्रेजी किस्क देएला हनक्या थे नहीं हैं वेलाई नग्वाम्टनाब्ट अज्गलीष अच्छी एक्टुजिये अच्छी एल्गलिष नाचिटे इंटो नाचिए लग्जवार फिसे एक उच्छी स्टनाइच्टा ओंपया तो डिखें अधिया नच इस अवार्ड के बाद आगी क्या फीचर प्लादिक है शिक्षा के छेटर में आगे हो फोनों से तारे करने हैं को शिक्षा का कादेशी बहुत बढ़ा है बहुत बिद्जिंद नहीं होगी अब मकसद है पूरे राष्ट्र में जो कुछ भी वहां का है बहतर नई स्ट्राज़जी टेखनी को अपनाना और अपना जो बहतरी है वो दिया में पहुँचाना तो भारत के हर्पोने में पहुँचकर वहां की जो लोकल कल्चर है उसको समझ कर एप्रिशेट करकर उसको और उसको अपने शिक्षा जो पर देती है उसमें शामिल करना है